Arachitol Nano oral solution जो है इसके बीच में cholecalciferol 60,000 international units active ingredient के तौर पे प्रेजेंट होता है, जो कि एक फैट सॉल्युबल विटामिन डी है और इसको जो है जनरली प्रिस्क्राइब किया जाता है जब कोई बोन डिसऑर्डर हो, जैसे कि ऑस्टियोपोरोसिस की अगर कंडीशन है जिसके बीच में हड्डियां बहुत ज़्यादा वीक और कमज़ोर हो जाती हैं, या फिर किसी को जो है विटामिन डी की जो है डेफिशिएंसी है तो उस दौरान भी जो है इस मेडिसिन को जो है प्रिस्क्राइब किया जाता है, या फिर ऑस्टियोमलेशिया की कंडीशन है, या फिर रिकेट्स की कंडीशन है, तो इस दौरान क्या होता है कि जो बोन्स जो होती हैं तो वो बहुत ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती हैं क्योंकि कैल्शियम की कमी जो है हो जाती है उस वजह से। या फिर हाइपोपैराथायरॉयडिज्म के दौरान भी जो है इस मेडिसिन को जो है प्रिस्क्राइब किया जाता है। हाइपोपैराथायरॉयडिज्म जो है जो एक ऐसी कंडीशन होती है जिसके बीच में पैराथायरॉयड ग्लैंड जो है वो बहुत ज़्यादा कम कैल्शियम को हमारी बॉडी के बीच में बना पाता है और जिस दौरान जो है हमारे मसल्स के बीच में क्रैम्प्स वगैरह देखे जा सकते हैं, स्पैस्म वगैरह देखा जा सकता है। या फिर लेटेंट टेटनी के दौरान भी जो है इस मेडिसिन को प्रिस्क्राइब किया जाता है। ये एक मसल की डिजीज होती है और जो कि लो कैल्शियम के लेवल की वजह से जो है कॉज होती है हमारी बॉडी के बीच में, और इस दौरान भी हमारे बॉडी के बीच में क्रैम्प्स, स्पैस्म जो है वो देखा जाता है और ये जो है मोस्टली हमारे हैंड्स, फीट्स और लैरिनिक्स के बीच में जो है देखा जा सकता है। या फिर पेरिफेरल न्यूरोपैथी की कंडीशन के दौरान भी जो है इस Arachitol Nano ओरल सॉल्यूशन को जो है प्रिस्क्राइब किया जाता है। तो Arachitol Nano सिरप जो है तो इसको जो है जनरली यूज़ किया जाता है अगर किसी को जो है कैल्शियम की डेफिशिएंसी हो चुकी है तो उसको ट्रीट करने के लिए, या फिर कैल्शियम की डेफिशिएंसी को मैनेज करने के लिए भी जो है इसको यूज़ किया जाता है। हमारी जो हड्डियां जो हैं तो उनको स्ट्रेंथनेस प्रोवाइड करने के लिए भी जो है इसको यूज़ किया जाता है ताकि हमारी हड्डियां जो हैं वो मजबूत हो सकें। और साथ में ही जो है इस मेडिसिन को जो है यूज़ किया जाता है ताकि जो भी हम लोग जो है खाना वगैरह खाते हैं, जो भी सप्लीमेंट्स हम लोग जो है यूज़ करते हैं तो उस खाना से और सप्लीमेंट से जो है हम लोगों की बॉडी जो है वो फास्फोरस और कैल्शियम को जो है एब्जॉर्ब कर सके। तो उसमें भी जो Arachitol Nano ओरल सॉल्यूशन जो है बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद साबित होता है। तो ये सॉल्यूशन जो है आप लोगों की बॉडी की प्रॉपर ग्रोथ और डेवलपमेंट में भी जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल जो है प्ले करता है। आप लोगों की जो बोन्स हैं तो उनको स्ट्रॉन्ग बनाए रखने में एक तरह से मदद करता है। आप लोगों की टीथ की हेल्थ को भी जो है जो इम्प्रूव करता है और साथ में ही जो भी आप लोगों के बोन्स हैं या फिर जो सेल्स जो हैं तो उनकी नॉर्मल ग्रोथ में भी जो है ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। अगर किसी भी पर्सन को जो है विटामिन डी की जो है डेफिशिएंसी हो जाती है तो उस दौरान जो है उसकी बॉडी के बीच में बोन की डेंसिटी जो है वो कम हो जाएगी, या फिर उसके बीच में ऑस्टियोपोरोसिस की जो है कंडीशन देखी जा सकती है, या फिर उसकी हड्डियों के बीच में फ्रैक्चर्स वगैरह आ जाएंगे, या फिर रिकेट्स की कंडीशन जो है वो देखी जा सकती है। तो विटामिन डी की डेफिशिएंसी जो है तब होती है हमारी बॉडी के बीच में जब हमारी बॉडी के बीच में विटामिन डी का लेवल जो है बहुत ज़्यादा कम हो जाता है।
और ये जो है इनएडिक्वेट न्यूट्रिशन की वजह से जो है कॉज होता है, या फिर इंटेस्टाइनल मॉल एब्जॉर्प्शन की वजह से जो है होता है, या फिर कोई पर्सन ऐसा जो कि घर में ही रहता है और अंदर ही रहता है, धूप में जो है वो कम जाता हो, तो उसको भी जो है विटामिन डी की डेफिशिएंसी जो है वो हो सकती है। या फिर कोई ऐसा पर्सन जो कि बहुत ज़्यादा यूज़ करता हो स्किन क्रीम्स का, तो उसको भी जो है विटामिन डी की डेफिशिएंसी हो सकती है। तो विटामिन डी जो है जो एक फैट सॉल्युबल विटामिन है और जो कि हमारी बॉडी को जो है एक तरह से हेल्प करता है कि हमारी बॉडी जो है वो इन्फेक्शन के अगेंस्ट जो है वो फाइट कर सके और हमारे हेल्थी इम्यून सिस्टम को भी जो है जो सपोर्ट करने में मदद करता है। तो जो रिस्क जो होते हैं हमारे दांत टूटने के या फिर गम प्रॉब्लम्स के, तो उसको भी ये मेडिसिन जो है ये कम कर देती है। और साथ में ही ये मेडिसिन जो है बहुत ज़्यादा हेल्प करती है एक तरह से जो भी मसल्स के बीच में पेन होती है उसको कम करने के लिए, या फिर किसी पर्सन को बहुत ज़्यादा थकान रहती है, या फिर कोई पर्सन जो है बहुत ज़्यादा स्ट्रेस में रहता है, तो उस दौरान भी ये मेडिसिन बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद साबित होती है। तो ये सप्लीमेंट जो है एक तरह से असेंशियल सप्लीमेंट है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी सप्लीमेंट है उन पेशेंट्स के लिए जिनको कि डायबिटिक कॉम्प्लिकेशंस जो है वो देखी जाती हैं या फिर कार्डियोवैस्कुलर डिजीजेज होती हैं, तो उनके बीच में भी जो है इसको यूज़ कर सकते हैं। तो हमारी बॉडी जो है वो विटामिन डी को जो है खुद ब खुद भी बनाती है। अगर कोई पर्सन जो है धूप में खड़ा हो जाए तो बॉडी जो है खुद ब खुद भी जो है विटामिन डी को जो है वो बना लेती है। लेकिन कोई ऐसा पर्सन जो कि बहुत ज़्यादा कम धूप में जाता हो, सनस्क्रीन का यूज करता हो, या फिर कोई ऐसा एज्ड पर्सन है जिसकी उम्र हो चुकी है ज़्यादा, तो ये कुछ फैक्टर्स होते हैं जो कि विटामिन डी की डेफिशिएंसी को जो है एक तरह से किसी भी पर्सन के बीच में कॉज कर देते हैं। अगर कोई प्रेग्नेंट है, ब्रेस्ट फीडिंग वुमेन है, या फिर कोई ऐसा पर्सन जिसको कि कोई पहले से ही कोई बीमारी है, तो उनको जो है इस Arachitol Nano ओरल सॉल्यूशन को यूज करने से पहले एक बार जो है डॉक्टर को कंसल्ट कर लेना है। ये जो है हायर डोज होती है इस मेडिसिन के बीच में विटामिन डी की, और इसको जो है आप लोगों को डेली यूज नहीं करना होता है, एक हफ्ते में सिर्फ एक ही बार जो है आप लोगों को इसको यूज करना होता है। तो अगर कोई प्रेग्नेंट वुमेन है तो उसको जो है डॉक्टर की सलाह लेनी है और उसके बाद यूज करना है, अगर डॉक्टर प्रिस्क्राइब करें तब। तो ये Arachitol Nano ओरल सॉल्यूशन जो है तो ये ब्रेस्ट मिल्क के बीच में भी पास हो जाता है। तो अगर कोई ब्रेस्ट फीडिंग मदर है तो उसको जो है मेडिकल एडवाइस जो है ले लेनी है इस मेडिसिन को यूज करने से पहले। तो डॉक्टर जो है इस मेडिसिन को जो है कुछ पॉइंट्स को दिमाग में रख के ही जो है प्रिस्क्राइब करते हैं, जैसे कि पर्टिकुलर जो पर्सन है तो उसकी एज कितनी है, उसका वेट कितना है, हाइट कितनी है, या फिर कोई और भी फिजिकल कंडीशन जो है उसकी देखते हैं और उसके बाद ही जो है इस मेडिसिन को जो है पर्टिकुलर पर्सन को जो है प्रिस्क्राइब करते हैं। तो इस मेडिसिन को आप लोगों को जो है खाना खाने के बाद जो है खाना है, क्योंकि विटामिन डी जो कि इस मेडिसिन के बीच में जो है प्रेजेंट है वो एक फैट सॉल्युबल विटामिन है। इसका मतलब ये है कि वो जो है वाटर के बीच में डिसॉल्व वगैरह नहीं होता है और हमारी बॉडी जो है उसको इजीली एब्जॉर्ब कर लेगी अगर आप लोग जो है उसको खाना खाने के बाद जो है खाते हैं। तो कोलीकैल्सीफेरोल जो है ये एक स्टीरॉयड हार्मोन होता है जो कि हमारी स्किन के बीच में खुद ब खुद भी जो है बन जाता है, या फिर जिसको कि विटामिन डी भी जो है बोलते हैं, और विटामिन डी जो है हमारी स्किन के बीच में खुद ब खुद भी जो है बन जाता है अगर हम लोग जो है धूप में खड़े हो जाएं, या फिर किसी फूड से भी हम लोगों को जो है विटामिन डी जो है वो मिल सकते हैं। तो ये जो कोलीकैल्सीफेरोल या फिर जो विटामिन डी है ये एक प्रो विटामिन होता है और जो कि विटामिन के बीच में जो कन्वर्ट हो जाता है जब हम लोग जो है इसको यूज करते हैं उस दौरान हमारी बॉडी के बीच में हमारी बॉडी के बीच में जो प्रो विटामिन से विटामिन के बीच में कन्वर्ट हो जाता है। और ये मेडिसिन जो है ये बहुत ज़्यादा हेल्प करती है हमारी ब्लड के बीच में जो कैल्शियम का और फास्फोरस का लेवल होता है उसको मेंटेन करने के लिए, और साथ में ही जो बोन्स के बीच में मिनरल्स होते हैं तो उनको भी जो है मेंटेन करने में जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल जो है प्ले करता है। आप लोगों को जो है कभी भी हाई डोसेज में जो है इस विटामिन डी को जो है यूज़ नहीं करना है, क्योंकि उससे जो है आप लोगों की बॉडी के बीच में वीकनेस जो है वो देखी जा सकती है। आप लोग अपने आप को बहुत ज़्यादा थका थका सा महसूस करेंगे, आप लोगों को बहुत ज़्यादा नींद आएगी, सर दर्द हो सकता है, भूख कम लग सकती है, ड्राई माउथ जो है हो सकता है, मेटेलिक टेस्ट जो है आप लोगों का हो सकता है, नौसिया जो है आप लोगों को हो सकता है, वोमिटिंग जो है वो हो सकती है। तो कुछ कॉमन अगर हम लोग जो है साइड इफेक्ट्स की बात करें जो कि इस मेडिसिन के जो है देखे जा सकते हैं, जैसे कि कॉन्स्टिपेशन होना, या फिर जो आप लोगों का ब्लड है तो उसके बीच में कैल्शियम का लेवल जो है वो बढ़ जाना, या फिर आप लोगों के यूरिन के बीच में कैल्शियम का लेवल जो है बढ़ जाना, नौसिया होना, वोमिटिंग होना, चेस्ट पेन होना, ये कुछ टेम्परेरी साइड इफेक्ट्स होते हैं जो कि डिसअपियर हो जाते हैं जैसे ही मेडिसिन जो है आप लोगों की बॉडी को एडजस्ट करती है। तो उसके बाद अगर किसी भी पर्सन को जो है लंबे समय तक के लिए रहते हैं तो आप लोगों को जो है डॉक्टर को कंसल्ट करना है। अगर हम लोग जो है प्राइस की बात करें तो ये मेडिसिन आप लोगों को एटी।